Hello hello hello, welcome welcome welcome. हाँ जी, क्या हाल चाल, सब बढ़िया चकाचक। तो मैं आपका दोस्त और होस्ट अर्जुन जगवानी आज लेके आया हूँ पहले से भी पहला लेक्चर, जो लेक्चर आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इस पर्पज से है क्योंकि अगर आपने ये पूरी वीडियो एंड तक देखी, समझी, तो आपका टाइम पहली बात बहुत बचेगा कि आपको जो दो चैप्टर में पूरा दो घंटा लगाना पड़ेगा वो आपका बचेगा। दूसरी चीज़, ऑप्टिक्स के सारे बेसिक्स, सारे फंडामेंटल्स आपके यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, तो आपको आगे के जो डेरिवेशंस हैं, जो इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उनमें दिक्कत नहीं आएगी कि क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो डेरिवेशंस आपके में हैं, थोड़ी सी उसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो बेसिक से अडेप्ट करी गई हैं, तो वहाँ पे फिर बहुत सारी कंफ्यूजन हो जाती है जब बेसिक्स क्लियर नहीं होते हैं। तो ये बेसिक्स सारे क्लियर हो जाएं, ठीक। और क्योंकि इस साल आपके बेसिक्स जो हैं सिलेबस में भी इंक्लूडेड हैं, क्योंकि पिछले दो साल से था कि ये जो बेसिक्स थे जैसे simple reflection, refraction, spherical mirror, mirror formula, उसकी डेरिवेशन, ये सब पिछले साल और उसके पिछले साल सिलेबस में नहीं थे, पर इस साल ये सब सिलेबस में ऐड बैक कर दिए गए हैं। तो उसके लिए भी आपको ये पढ़ने पड़ेंगे, तो एक बार इनको ज़रूर पढ़ें और इसलिए आपका टाइम थोड़ा सा ज़्यादा वेस्ट ना हो कि आप बुक से देखो और पढ़ो, उसमें टाइम वेस्ट करो। तो यहाँ पे ही आपके 90% टॉपिक्स यहीं पे कवर हो जाएंगे, बाकी जो रहा सा थोड़ा बहुत होगा वो या तो इतना सिग्निफिकेंट नहीं है या तो इसी में कहीं ना कहीं वो बता दूंगा, ठीक, या तो वो आगे के लेक्चर्स में कहीं ना कहीं वो बताए हुए हैं, ठीक है। तो देखो इसमें क्या है, क्या क्या टॉपिक्स है। टॉपिक्स आपके एकदम बेसिक से शुरू होंगे कि भाई रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या है। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट मालूम है तुम लोग को पता होगा, बट फिर भी कुछ बेसिक्स हैं, कुछ तुम्हारी जानी हुई चीज़ें होंगी, कुछ थोड़ा बहुत नई चीज़ें देखोगे समझोगे, ठीक है। अब देखो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या है। When a light is incident on a surface, transparent और opaque, it is partly sent back by the surface in the same medium through which it had come. This phenomena is known as reflection of light. Reflection of light simple एक ऐसा फिनोमेना है कि अगर कोई एक सरफेस है, लाइट रे अगर उस पर स्ट्राइक करती है, ठीक, तो कुछ amount of light ray reflects back in the same medium, ठीक, एंड कुछ अमाउंट जो बचा हुआ है दैट इज ईदर एब्जॉर्ब्ड और रिफ्रैक्टेड, ठीक। रिफ्रैक्टेड ये हम लोग आगे अभी थोड़ी देर में समझेंगे, ठीक, पता होगा वैसे तुम लोग को, पर फिर भी, ठीक। तो क्या होता है, लाइट रे अगर इंसिडेंट होती है किसी भी सरफेस पे, अब वो सरफेस कैसा भी हो सकता है, ट्रांसपेरेंट भी हो सकता है, ओपेक भी हो सकता है, ठीक है। ट्रांसपेरेंट है उसके आर पार भी देखा जा सकता है और ओपेक भी हो सकता है कि उसके आर पार आप नहीं देख सकते। तो क्या होता है, सिंपल चीज, रिफ्लेक्शन तो होता ही है, साथ ही साथ या तो जो बची कुची लाइट है वो एब्जॉर्ब हो जाती है, या तो सरफेस एब्जॉर्ब कर लेता है लाइट को, या तो रिफ्लेक्ट कर देता, रिफ्रैक्ट कर देता है, ठीक है। तो अब ये सब चीजें होती हैं। रिफ्लेक्शन के बारे में हम लोग पहले देखते हैं, रिफ्लेक्शन में क्या-क्या चीजें हैं। Simple reflection from, from a plane mirror देखते हैं। प्लेन मिरर आपने देखा होगा, उससे रिफ्लेक्शन भी देखा होगा। प्लेन मिरर एक सिंपल मिरर होता है जिसमें एक साइड आपकी पॉलिश्ड होती है और एक साइड से रिफ्लेक्शन होता है। तो अगर लाइट रे इस सरफेस पे इंसिडेंट है, ठीक, तो ये स-, सरफेस के परपेंडिकुलर एक लाइन होती है जिसे हम लोग कहते हैं नॉर्मल, ठीक। ये पता होगा कि कोई भी सरफेस है अगर उससे परपेंडिकुलर कोई लाइन बनाई है, ये इतनी परपेंडिकुलर बनी नहीं है पर फिर भी अगर कोई परपेंडिकुलर लाइन बनाई है मैंने सरफेस से, तो उस लाइन को कहा जाता है नॉर्मल, ठीक। और फिर ये जो रे होती है ये होती है इंसिडेंट रे, और जो रे रिफ्लेक्ट बैक करी जाती है सेम मीडियम में वो होती है रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, बेसिक्स है। फिर angle between incident ray and normal is known as angle of incidence, and the angle between reflected ray and normal is known as angle of reflection, ठीक। अब यहाँ पे देखो तीन है, इंसिडेंट रे है, रिफ्लेक्टेड रे है और नॉर्मल है, ठीक। अब उसके बाद आता है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। दो लॉ है। पहला, पहला लॉ ये कहता है कि the incident ray, reflected ray and the normal lie in the same plane. ये जो इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे ये सेम प्लेन में है। सेम प्लेन मतलब कि इसी सरफेस के अंदर है। अब ये जो रेज हैं ये इस सरफेस के बाहर थोड़ी आ रही हैं, ये इसी प्लेन में है ना, ठीक, इसी टू डी प्लेन में है ना, थ्री डी में थोड़ी नहीं आ रही। तो ये तीनों एक ही प्लेन में रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक। तो ये तीनों एक ही प्लेन में रहते हैं। दूसरी चीज क्या है, angle of incidence is equal to angle of reflection. सबसे basic law, angle of incidence equals to angle of reflection. और जब आप वेव थ्योरी पढ़ोगे, जब आप वेव ऑप्टिक्स पढ़ोगे, वेव थ्योरी पढ़ोगे, तब उसमें आपको ये लॉ प्रूव करने को आएगा by using Huygens wave theory, ठीक है। तो ये सब चीजें इसलिए दिमाग में रहनी चाहिए क्योंकि ये बाद में आपको कहीं ना कहीं अप्लाई करनी पड़ेगी। तो बाद में यही लॉ प्रूव करना पड़ेगा आपको यूजिंग वेव थ्योरी, ठीक। आगे देखो, reflection of light from a spherical mirror, ठीक। अब हमने प्लेन मिरर देख लिया, स्पेरिकल मिरर क्या होता है? स्पेरिकल मिरर कुछ नहीं होता है, spherical mirror is a part of hollow sphere, ठीक है। एक हॉलो स्फीयर है, ठीक, उसी का एक छोटा सा पार्ट और छोटा सा पोर्शन हम ले लें तो वो स्फेरिकल मिरर हो जाता है। क्या मतलब, मान लो अपने पास आ, देखो, और दूसरी बात यह है कि two types of spherical mirror होते हैं, ठीक। अब वो क्या होता है वो भी बता रहे हैं, मालूम होगा। एक हॉलो स्फीयर है, ठीक, हॉलो स्फीयर से मैं दो तरह के मिरर बना सकता हूं। पहला कॉन्केव, कॉन्केव मिरर और दूसरा कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है।
और ध्यान रखना यहाँ पे मिरर की बात हो रही है, लेंसेज की नहीं। लेंसेज का टॉपिक अलग है, लेंसेज में थ्योरी अलग है, मिरर का टॉपिक अलग है, मिरर में थ्योरी अलग है, दोनों में कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है, कंफ्यूजिया मत जाना। देखो कॉन्केव मिरर कैसे बनता है? कॉन्केव मिरर बनता है जब हम लोग, अगर कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर में दिक्कत आए तो सिंपल सा याद रखो, लेंसेज था, जैसे कॉन्वेक्स लेंस था, कॉन्वेक्स लेंस में क्या होता था, हमारा आउटर सरफेस होता था, इसी से हमारी सारी कहानी होती थी, सारी रेज आउटर सरफेस पे स्ट्राइक करती थी, ठीक। तो आउटर सरफेस होता है कॉन्वेक्स मिरर में भी, ठीक। कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता है, जो आउटर सरफेस होता है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है, बाकी इनर सरफेस पॉलिश्ड होता है, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा कॉन्वेक्स मिरर। और कॉन्केव में क्या होता था, अगर कॉन्केव लेंस याद करो तो कॉन्केव लेंस में ये जो इनर सरफेस होता था इसी से सारा रिफ्रैक्शन होता था ना, इसी पे सारी रेज स्ट्राइक करती थी। तो कॉन्वेक्स मिरर सिमिलरली क्या हो जाएगा, कॉन सॉरी कॉन्केव मिरर सिमिलरली क्या हो जाएगा, ऐसा मिरर जिसमें ये इनर सरफेस, ठीक, ये जो अंदर वाला सरफेस है ये तुम्हारा रिफ्लेक्टिंग है, बाकी बाहर वाला पॉलिश्ड, ठीक है। तो ये तुम्हारा कैसा हो जाएगा, कॉन्केव, ठीक। तो कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर में सिंपल सा फर्क है। कॉन्केव मिरर में inner surface is for reflection, ठीक, इनर सरफेस से रिफ्लेक्शन होता है, कॉन्वेक्स सरफेस में आउटर सरफेस से रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। मतलब एक हॉलो स्फीयर का इनर सरफेस और हॉलो स्फीयर का आउटर सरफेस। हॉलो स्फीयर एक खाली सा स्फीयर होगा, अंदर एक सरफेस होगा, बाहर एक सरफेस होगा। तो क्या किया जाता है, हॉलो स्फीयर का एक छोटा सा पोर्शन लिया हमने, एक छोटा सा आर्क लिया, उसमें से अगर हमने बाहर वाले सरफेस से रिफ्लेक्शन करा रहे हैं, अंदर वाला पॉलिश कर दे रहे हैं, वो कॉन्वेक्स मिरर बन जा रहा है। अगर हम उसका उल्टा कर रहे हैं कि हम अंदर वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट करा रहे हैं और बाहर वाला सरफेस पॉलिश कर दे रहे हैं, तो वो हमारा कॉन्केव मिरर बन जाता है, ठीक है। सिंपल सी चीज थी। अब इसमें थोड़ी बहुत चीजें, थोड़ी बहुत टर्मिनोलॉजी है, क्या क्या टर्म्स हैं, ये टर्म्स हैं, इसको देखो क्या होगा। अगर ये एक हॉलो स्फीयर है, इससे मैंने एक कॉन्केव मिरर बनाया, मान लो इससे मैंने एक कॉन्केव मिरर बनाया जिसका अंदर का सरफेस रिफ्लेक्टिंग है और बाहर का सरफेस पॉलिश्ड, ठीक है, ठीक। ये कॉन्केव मिरर है। अब इस कॉन्केव मिरर में क्या क्या चीजें हैं, पहली चीज आती है पोल। पोल क्या है, इसको पकड़ के डांस कर सकते हैं? नहीं, वो पोल नहीं है। पोल यहाँ पे ये पोल है, ये जो इतना पोर्शन मैंने लिया है, ठीक, मान लो इतना पोर्शन मेरा मिरर है, तो इस पूरे पोर्शन में जो भी सेंट्रल पार्ट होगा, ठीक, इस पूरे स्पेयर के जो इतने से पोर्शन में, ठीक, ये तो हमारा इतना पार्ट तो हमारा इतना काम का नहीं है, ठीक है। स्फीयर का बाकी पार्ट हमारा कोई काम का नहीं, हमने सिर्फ इतना पार्ट काम का है, ठीक। तो इसमें से जो भी सेंट्रल पोर्शन होगा उसे मैं कहूँगा पोल, ठीक है। फिर आता है centre of curvature. Centre of curvature होता है ये जो हॉलो स्फीयर था इसका सेंटर कहलाता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर हमेशा याद रखना मिरर का नहीं है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर किसका है, उस हॉलो स्फीयर का है जिसका ये मिरर पार्ट है, ठीक है। यही लाइन आपकी बुक्स में लिखी हुई है, ठीक। Centre of curvature is the centre of hollow sphere of which the mirror is part, ठीक है। तो ये जो सेंटर है ये किसका है, हॉलो स्फीयर का सेंटर है, ठीक। फिर आता है रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब रेडियस ऑफ कर्वेचर सिंपली होता है the distance between pole and centre of curvature is known as radius of curvature. तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होती है, डिस्टेंस होती है between pole and centre of curvature, ठीक है। फिर आता है प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है, प्रिंसिपल एक्सिस होती है the line joining the pole and centre of curvature is known as principal axis, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस आप बहुत बार देखोगे, अभी आगे हर जगह आपको ये प्रिंसिपल एक्सिस दिखेगी। तो प्रिंसिपल एक्सिस कुछ नहीं है, the line joining pole and centre of curvature is known as principal axis, ठीक है। अब आता है प्रिंसिपल फोकस क्या होता है और फोकल लेंथ क्या होता है, वो बताने से पहले एक बार यही चीज कॉन-, कॉन्वेक्स मिरर में भी देख लो। कॉन्वेक्स मिरर में कुछ ऐसा होता है कि ये आपका रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ये पोल, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक। ये था आपका कॉन्केव मिरर, ये कॉन्वेक्स मिरर, ठीक। तो दोनों में सेम चीजें होती, बस आ, कॉन-, कॉन्केव मिरर में जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है रिफ्लेक्टिंग सरफेस को फेस कर रहा होता है, कॉन्वेक्स मिरर में जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस को फेस नहीं कर रहा होता है, ठीक है। तो ये डायग्राम से समझ में आ रहा होगा। आगे देखो क्या है, प्रिंसिपल फोकस। प्रिंसिपल फोकस क्या होता है, कॉन्केव मिरर में क्या होता है और कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता है। अगर ये कॉन्केव मिरर है, ठीक, ये polished surface, principal axis, pole. अब देखो प्रिंसिपल फोकस क्या होता है, अगर मान लो बहुत सारी रेज पैरेलल आ रही हैं प्रिंसिपल एक्सिस से, ठीक, प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल बहुत सारी रेज आ रही, ठीक, तो ये सारी रेज, ये रे यहाँ से रिफ्लेक्ट करेगी इधर आएगी, ठीक, ये रे यहाँ से टकराएगी सरफेस से और रिफ्लेक्ट करेगी इधर आएगी, ठीक, ये रे यहाँ से टकराएगी, रिफ्लेक्ट करेगी और इधर आएगी। सिमिलरली ये रे भी रिफ्लेक्ट करेगी, इधर आएगी, ये रे भी रिफ्लेक्ट करेगी, इधर आएगी, और ये रे भी रिफ्लेक्ट करके इधर आएगी। अब देखो ये जितनी भी सारी रेज हैं ये किसी एक पॉइंट से ही पास हो रही हैं, ठीक है, और ये पॉइंट इस साइड है, लेफ्ट साइड है मिरर के, तो ये पॉइंट कहलाएगा प्रिंसिपल फोकस, ठीक है। कि अगर बहुत सारी rays parallel to principal axis आ रही हो और वो सारी रेज एक ही पॉइंट से पास करें तो वो पॉइंट कहलाता है प्रिंसिपल फोकस, ठीक। अब यही चीज कॉन्केव मिरर में, कॉन्वेक्स मिरर में भी हो जाएगी। कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता है, ये पोल है, ठीक। अब देखो एक रे ये आ रही, एक रे ये आ रही, ठीक, एक रे ये आ रही है, एक रे ये आ रही, ठीक। अब इसमें क्या होता है, रिफ्लेक्ट इस साइड करेगी, ये रे इधर आ रही, इस सरफेस से टकराई, इस आउटर सरफेस से टकराई और रिफ्लेक्ट कर गई। ये रे इधर आ रही, ये आउटर सरफेस से टकराई और रिफ्लेक्ट कर गई। सिमिलरली ये रे आ रही होगी, आउटर सरफेस से टकराएगी और रिफ्लेक्ट कर जाएगी, ठीक। ये भी सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट कर गई और ये भी सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट कर गई, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ये जितनी भी रेज हैं ये एक्चुअली मीट नहीं होंगी, इनको हम लोग आगे प्रोड्यूस करेंगे तो किसी एक पॉइंट पे ये सारी रेज अपीयर करेंगी मीट होने का, ठीक है। तो ये भी पॉइंट कहलाएगा फोकस, प्रिंसिपल फोकस। तो प्रिंसिपल फोकस वो पॉइंट है when the all the rays are parallel to the principal axis, ठीक। फिर after reflection the rays either appear to meet at a single point, the rays either actually meet at a single point और appear to be meet at a single point. तो वो जो सिंगल पॉइंट होता है वो कहलाता है प्रिंसिपल फोकस। क्या बात बोली मैंने, प्रिंसिपल फोकस सिंपल सी एक चीज है कि अगर बहुत सारी रेज इन, अ, पैरेलल आ रही, रिफ्लेक्शन के बाद कोई भी कॉन्वेक्स या कॉन्केव मिरर के रिफ्लेक्शन के बाद किसी एक पॉइंट से या तो मीट करेंगी एक्चुअली या तो वो अपीयर करेंगी मीट करने का, ठीक है। तो ये होता है प्रिंसिपल फोकस, ठीक। अब ये चीज इसमें याद रखना कि अगर, आ, लाइंस एक्चुअली मीट कर रही हैं, अगर लाइट रेज एक्चुअली मीट कर रही हैं तो वो हो जाता है रियल फोकस, ठीक है, मतलब वो जो प्रिंसिपल फोकस होता है रियल होता है। और अगर अपीयर कर रही हैं तो यानी ये जो फोकस होगा ये वर्चुअल होगा, ठीक है। तो कॉन्केव मिरर में रियल फोकस होता है और कॉन्वेक्स मिरर में लोकल होता है, चाइनीज होता है, नहीं, कॉन्वेक्स वाले में वर्चुअल होता है, ठीक है। तो और फोकल लेंथ फिर क्या होती है, फोकल लेंथ सिंपली पोल और फोकस के बीच का डिस्टेंस होता है फोकल लेंथ, ठीक है। पोल और फोकस के बीच का डिस्टेंस हो जाता है फोकल लेंथ, ठीक।
और कुछ नहीं है, ठीक। तो ये बेसिक टर्मिनोलॉजी थी जो कि ज-, मालूम होना जरूरी है, ठीक है। आगे देखो, आगे क्या है, relation between focal length and radius of curvature of a mirror, ठीक है। ये एक रिलेशन है, हमने बहुत बार हमने नाइन टेंथ में भी पढ़ा था, ठीक है। एक बार और देख लेते हैं, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। देखो ये मान लो कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे ये कोई ऑब्जेक्ट रखा है, ठीक। इस ऑब्जेक्ट से एक रे गई, ठीक, इस सरफेस से टकराई, ये कॉन्केव सरफेस से टकराई और रिफ्लेक्ट बैक कर गई, ठीक है। और ये जिस पॉइंट पे कट करी है वो फोकस है। क्यों? क्योंकि ये रे पैरेलल थी प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है। यहाँ पे हल्की सी कर्व्ड दिख रही होगी, वो कर्व्ड इसलिए क्योंकि वो बुक में ऐसे ही बनी हुई थी, ठीक है। हाँ, तो ये पैरेलल है, प्रिंसिपल एक्सिस है, तो जब कट करेगी, जब ये रिफ्लेक्ट बैक होगी सेम मीडियम में, तो किस पॉइंट को कट करेगी? फोकस को कट करेगी, ठीक है। अब रिफ्लेक्शन में सिंपल सा लॉजिक अपने को पता है। रिफ्लेक्शन में क्या होता है? एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है, ठीक। ये नॉर्मल है, नॉर्मल देखना हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर बनानी है, ठीक। तो ये सरफेस से परपेंडिकुलर ये रही, ठीक, ये नॉर्मल है। तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो जाएगा, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हो जाएगा, ठीक। और ये दोनों एंगल इक्वल होते हैं, ये बात हमेशा याद रखना, क्योंकि रिफ्लेक्शन हो रहा है तो ये दोनों एंगल हमेशा इक्वल रहेंगे, ठीक। अब देखो इसमें क्या लॉजिक है, हमें रिलेशन इस्टेब्लिश करना है between focal length and radius of curvature. Radius of curvature capital R होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर ये है, distance between pole and centre of curvature, और फोकल लेंथ ये है, ठीक है, distance between pole and focus, ठीक। तो हमें इन दोनों के बीच में रेडि-, अ, रिलेशन एस्टैब्लिश करना है। रिलेशन क्या था, देखो हमें पता है ये दोनों एंगल इक्वल है, ठीक, और इस ट्रायंगल में, ठीक, ये जो ट्रायंगल है सी ए एफ, इस ट्रायंगल में ये देखो, ये जो एंगल है एंगल आई, ये इस एंगल के इक्वल होगा। क्यों इक्वल होगा? क्योंकि जाहिर सी बात है ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ठीक है, ये दोनों लाइन पैरेलल हैं एक दूसरे के, ठीक, ये एक ट्रांसवर्सल है तो ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, ठीक, तो ये दोनों एंगल इक्वल हैं। तो अब इस ट्रायंगल में देखो, triangle C A F, angle I angle R के इक्वल है, ठीक है, बाय लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। अब ये दोनों एंगल इक्वल हैं तो ये दोनों साइड भी इक्वल होंगी, ठीक है, बेसिक नाइन्थ की मैथ्स, ठीक, ये दोनों एंगल इक्वल है तो दोनों साइड भी इक्वल होगी। अब दोनों साइड तुम्हारे पास इक्वल आ गई, कौन सी, A F, A F equals C F, ठीक, ये दोनों साइड्स इक्वल आ गई। अब यहाँ पे एक एजम्पशन आएगा, एजम्पशन क्या कि Since the aperture is very small, ठीक, अब ये जो अपर्चर क्या होता है कि कितना गैप है, हमारा जो मिरर है कितना खुला हुआ है, मतलब कितना बड़ा है कितना छोटा है। अब इतना बोर्ड, ये बोर्ड के साइज जितना बड़ा मिरर ले लोगे तो उसका अपर्चर बहुत बड़ा है, ठीक है। अपने मोबाइल के कैमरे के जो लेंसेज या मिरर्स होते हैं उसका अपर्चर देखोगे तो बहुत छोटा है, ठीक। अपर्चर वही है कि तुम्हारा एक गैप कितना है, कितनी लाइट वो अपने, आ, कितनी लाइट वो अडेप्ट कर पा रहा है, ठीक है, कितनी लाइट एक्सेप्ट कर पा रहा है, ठीक। देखो इसका अपर्चर बहुत स्मॉल है, हालांकि फिगर बहुत बना, बड़ा बना है, पर इन रियलिटी ये अपर्चर बहुत स्मॉल होगा, ठीक। तो एजम्पशन यहाँ पे एक ये आ जाएगा कि since the aperture is small, ठीक है, मैंने शुरू में वो एंगल्स नहीं लिखे कि ये जो एंगल इक्वल है, ये, ये, ये सब लिखा नहीं है, ठीक, बता दिया है, वो सब तुम खुद ही लिख लोगे कि एंगल, अ, ये नेमिंग कर देना O F O A C equals C A F, ठीक है, ये सब लिख लेना कि एंगल ओ ए सी किसके बराबर है, सी ए एफ के बराबर है, ठीक है, दोनों एंगल आई हैं, कैसे हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स, ठीक, ये सब समझा दिया है पर लिखा नहीं है, ठीक। फिर angle in triangle C A F में ये दोनों एंगल इक्वल हैं, ठीक है, तो ये सब चीज़ें लिखी नहीं है पर बता दी है, ठीक, तो ये सब लिख लेना। फिर ये दोनों साइड्स इक्वल हो गई हैं, ठीक, तो ये साइड्स इक्वल हो गई। फिर हमने एजम्पशन किया कि अपर्चर जो है बहुत स्मॉल है, ठीक, तो स्मॉल होने का क्या मतलब है कि ये दोनों पॉइंट जो होंगे बहुत पास होंगे, ठीक। अभी इस फिगर में तो बहुत बड़ा लग रहा है, ठीक, तो मतलब क्या होगा, ये दोनों पॉइंट कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, तो इसका मतलब ये जो दो डिस्टेंस है ए एफ और पी एफ, इन दोनों में ज़्यादा फर्क नहीं है, ठीक। Since the aperture is very small, A F can be approximately equal to P F, ठीक है, ये जो लेंथ है ए एफ, ये पी एफ के ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट इक्वल है, ठीक है, क्योंकि अपर्चर बहुत स्मॉल है, जो, जो, जो पूरी गैप हमें दिख रही है ये बहुत ही स्मॉल होगा, इतना सा लेंस होगा, ठीक। अब इतने से लेंस में तुम बताओ, एक पॉइंट ये पोल है, एक पॉइंट ये अपर्चर है, कितना गैप है इसमें, ठीक है, हालांकि ये तो, अ, वीडियो में दिख भी नहीं रहा होगा, ठीक। समझ लो इतना सा बड़ा सा लेंस है मेरे पास, क्या, अ, मिरर है, ये पॉइंट पोल है, ये पॉइंट अपर्चर है, ठीक। तो बताओ ये जो दो डिस्टेंस है इन दोनों में कितना फर्क है, बहुत बहुत माइन्यूट, ऑलमोस्ट इक्वल ही है, ठीक है। तो वही अप्रोक्सीमेशन में आ जा रहा है कि A F equals P F, ठीक है, ए एफ हमारा पी एफ के इक्वल हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली, ठीक। तो इसीलिए ये चीज़ यहाँ पे आप सब्सटीट्यूट करोगे, ए एफ की जगह पे अगर पी एफ करोगे, ये इक्वेशन वन मान लो, ठीक, तो इक्वेशन वन में अगर ए एफ की जगह मैंने पी एफ सब्सटीट्यूट कर दिया तो ये आ गया P F equals C F, ठीक है, पी एफ सी एफ के इक्वल आ गया। अब इसका क्या मतलब हुआ, अब खुद ही देखो, पी एफ जो है वो किसके बराबर है, एफ के बराबर, फोकल लेंथ के बराबर, और सी एफ जो है वो वो भी मतलब वो भी इसके इक्वल हो जाएगा। अब देखो इस क्या रिलेशन है, we know that C P equals C F plus P F, ठीक। हमें पता है सी पी किसके बराबर है, C F plus P F के, ठीक है। अब सी एफ और पी एफ इक्वल है, ये किसके बराबर है, फोकल लेंथ के बराबर है, ठीक है। दिख रहा है ना कैमरे में? नहीं दिख रहा। हमने ये एस्टैब्लिश कर दिया कि सी एफ और ए एफ बराबर है, ए एफ और पी एफ बराबर है, तो we can say that P F और सी एफ बराबर है, और ये किसके बराबर है, फोकल लेंथ के बराबर है, ठीक है। अब यहां पे मेरे को पता है सी पी इक्वल्स, ये जो पूरा डिस्टेंस है, it is equals to C F plus P F, तो सी एफ और पी एफ की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, एफ, ठीक। और सी पी क्या है, जो सी पी डिस्टेंस है ये है आर के बराबर, ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर, तो इसकी जगह लिख सकता हूं आर, ठीक। तो यहां पे देखो एक रिलेशन आ गया आर इक्वल्स टू एफ, ठीक है, या फिर इसको ऐसे कह सकते हो F equals R by two, ठीक है। तो ये रिलेशन है, ये रिलेशन मिरर्स का है, ये याद रखना, ये रिलेशन मिरर का है, लेंसेज में ये रिलेशन काम नहीं आएगा। बहुत बच्चों को ये कंफ्यूजन हो जाती है, आगे जब लेंसेज पढ़ोगे तब उसमें भी यही आएगा, फोकस आएगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर आएगा, पर उसमें ये सब चीजें, ये, ये फॉर्मूला उसमें काम नहीं आएगा, ठीक, क्योंकि ये फॉर्मूला स्पेशली मिरर के लिए बनाया है, लेंसेज के लिए नहीं। लेंसेज में क्या होता है, तुम्हारे पास दो सरफेसेस होते हैं, ठीक है, लेंसेज में क्या होते हैं, दो सरफेसेस होते हैं, एक ये सरफेस एक ये सरफेस, ठीक। इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर अलग होगा, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर अलग होगा, ठीक। तो उसमें एक सिंगल फोकल लेंथ होती है दोनों की मिला के, वो एक अलग चीज है, वो आगे लेंस जब, अ, लेंस मेकर फॉर्मूला वगैरह बताऊंगा तब उसमें समझाऊंगा, ठीक है। तो वो एक अलग टॉपिक है, तो उसमें और मिरर्स में कंफ्यूज मत होना। ये इसका फॉर्मूला, ये जो फॉर्मूला है ये मिरर्स के लिए है, लेंसेज के लिए नहीं है, ठीक है। लेंसेज में फोकस और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में अलग रिलेशन आता है, वो हम लोग बाद में देखेंगे, वो लेंस मेकर फॉर्मूला में एक रिलेशन होता है, ठीक है, तो वो अलग चीज है, ये मिरर के लिए, तो ये कंफ्यूजन मत रखना, ठीक है। आगे देखते हैं अगला टॉपिक। ये देखो, यही सेम जो सेम डेरिवेशन है कॉन्वेक्स मिरर के लिए, ठीक है। कॉन्वेक्स मिरर में भी सेम चीज है, आंसर सेम आना है तुम्हारा, वही रिलेशन वही आएगा, आर इक्वल्स टू एफ, ठीक, सेम यही आएगा, प्रोसेस भी वही है कि ये आपका इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक। एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पे इस एंगल के बराबर ड्यू टू करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक, दोनों पैरेलल रेस ट्रांसवर्सल, तो ये दोनों एंगल कैसे हैं, करस्पॉन्डिंग है, ठीक। ये दोनों वर्टिकली अपोजिट हो गए। अब वही चीज है, ये दोनों angle equal by law of reflection, अब ये दो angle equal तो जाहिर सी बात है ये दोनों साइड इक्वल। अब ये दोनों साइड इक्वल तो तुम्हें पता है ए एफ, ये जो ए एफ है ये पी एफ के इक्वल हो जाएगी, ठीक। अब ये दोनों साइड्स इक्वल आ गई। अब ये ए एफ पी एफ के इक्वल क्यों होगी, क्योंकि अजम्पशन कि भाई अपर्चर बहुत स्मॉल है तो ये दोनों पॉइंट इतने ज़्यादा दूर भी नहीं है, तो इसलिए ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस अप्रोक्सीमेटली इक्वल। तो ये ए एफ और पी एफ, पी एफ और सी एफ तुम्हारी फिर से इक्वल आ गई। फिर से वही लिख दोगे, ये एफ है ये आर है, ठीक, तो ये दोनों इक्वल, तो वही रिलेशन आ जाएगा, ठीक, आर इक्वल्स टू एफ, ठीक है, तो वही रिलेशन आ जाएगा, कोई उसमें कुछ अलग सी चीज़ नहीं है, सेम टाइप की डेरिवेशन है, ठीक, बस फिगर अलग होता है। हालांकि ये डेरिवेशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसलिए इतना ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली इस पूरे लेक्चर को देख लो, तुम्हारी सारे बेसिक्स पॉलिश हो जाएंगे, ब्रश अप हो जाएंगे, ठीक है। अब देखो आगे साइन कन्वेंशन, इस टॉपिक में बहुत दिक्कत आती है बहुत बच्चों को, बहुत बच्चों को साइन कन्वेंशन समझ नहीं आता कि भाई साइन क्या लेना है, किसका पॉजिटिव लेना है, किसका नेगेटिव लेना है। बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। देखो सिर्फ इतना समझो, साइन कन्वेंशन तुमने वो पढ़ा है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, मैथ में पढ़ा होगा, नौ, नाइन्थ क्लास में सिखाया जाता है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स बताया जाता है। तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में क्या होता है भाई, हमारे पास एक ओरिजिन होता है, ठीक, राइट हैंड साइड में एक्स एक्सिस होता है पॉजिटिव का, ठीक, लेफ्ट हैंड साइड में एक्स एक्सिस होता है नेगेटिव का, वर्टिकली अपवर्ड्स में वाई एक्सिस होता है पॉजिटिव का, और वर्टिकली डाउनवर्ड्स में वाई एक्सिस होता है नेगेटिव का, यही होता है। और ये बीच में होता है ओरिजिन, ठीक। इधर साइड जितना भी होता है हम लोग एक्स में पॉजिटिव मानते हैं, इधर वाई में पॉजिटिव मानते हैं, इधर एक्स में नेगेटिव मानते हैं, इधर वाई में नेगेटिव मानते हैं, यही तो होता है, ठीक। सेम एग्जैक्टली डिट्टो यही साइन कन्वेंशन चलेगा आपका ऑप्टिक्स में, सिमिलरली यही चलेगा। बस तुम्हें ये पता होना चाहिए कि भाई ओरिजिन क्या मानूं। तुम्हें अगर ये पता चल गया तो तुम दुनिया भर की सारी ये ऑप्टिक्स वगैरह की ये सारी साइन कन्वेंशन कर लो, कभी दिक्कत ही नहीं आएगी, ठीक है। क्या होता है, हम लोग यूजुअली मिरर्स वगैरह में, ठीक, मिरर्स का भी बता दे रहा हूँ, लेंसेज का भी बता दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि कोई दिक्कत ना आए। यूजुअली मिरर्स वगैरह में जितने भी हम लोग ये स्पेरिकल मिरर्स वगैरह पढ़ेंगे, इसमें जो पोल होता है, ये जो पोल होता है, इसको हम लोग एज अ ओरिजिन ट्रीट करते हैं, ठीक। ये प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक, ये पोल, इस पोल को एज अ ओरिजिन ट्रीट करो। अब इसके लेफ्ट साइड में जितने भी डिस्टेंसेज आए उसको नेगेटिव लेना, इसके राइट हैंड साइड में जितने भी डिस्टेंसेज आए उसको पॉजिटिव लेना। इसके अगर हम लोग परपेंडिकुलरली ऊपर कोई चीज देखें तो उसका जो साइज है यानी उसका जो डिस्टेंस है ये पॉजिटिव लेना। अगर हम लोग इसके वर्टिकली डाउनवर्ड्स कोई मतलब डिस्टेंस देखें, ठीक है, तो इसका साइन नेगेटिव लेना, ठीक। वही चीज है कि अगर हम लोग वर्टिकली अपवर्ड जा रहे हैं तो हम लोग जो भी डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे सब पॉजिटिव कैलकुलेट करेंगे। अगर वर्टिकली डाउनवर्ड जा रहे हैं तो हम लोग जो भी डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे नेगेटिव कैलकुलेट करेंगे। अगर हम लोग हॉरिजॉन्टली लेफ्ट जा रहे हैं तो जितना भी डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे सब नेगेटिव साइन लेंगे, और अगर हॉरिजॉन्टली राइट जा रहे हैं, ठीक है, तो हम लोग जितना भी डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे सब पॉजिटिव कैलकुलेट करेंगे। एग्जाम्पल समझ लो, एग्जाम्पल देखो ऐसा है, हाँ ठीक, समझ लो जैसे कोई ऑब्जेक्ट है यहां रखा है, ठीक, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। अब इसकी कोई इमेज बन रही होगी, मान लो कहाँ बन रही है, यहां बन रही, मान लो इसकी इमेज बन रही है यहाँ पे, ठीक है। मैं एग्जैक्ट वो नहीं बना रहा हूँ, बट हालांकि यहाँ नहीं बनती है इसमें, ठीक है, इसमें सेम साइड बनती है, बट फिर भी बना रहा हूँ, ठीक है। चलो तुम्हारी उसके लिए मैं इधर बना रहा हूँ, ठीक है। मान लो यहाँ बनती है इसकी इमेज, ठीक, आई I dash मान लो, ठीक। अब देखो क्या होता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आता है एक, एक इमेज डिस्टेंस आता है, ठीक है, मालूम होगा। तो ये जो ऑब्जेक्ट से लेके फोकस प्रिंस पोल तक का डिस्टेंस है वो हो जाएगा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ठीक, और इमेज से लेके पोल तक का डिस्टेंस कहलाएगा इमेज डिस्टेंस, ठीक। अब देखो ये जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो है उसका साइन हम लोग क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे, ठीक, क्योंकि क्या है, पोल के लेफ्ट हैंड साइड पे है। अब जो इमेज डिस्टेंस है, इमेज डिस्टेंस यानी इमेज से लेके पोल तक का डिस्टेंस, उसका साइन हम लोग उसका भी नेगेटिव लेंगे क्योंकि पोल से लेफ्ट में है, ठीक। पोल को हमने ओरिजिन माना है तो पोल के लेफ्ट में जितना भी चीज डिस्टेंस होगा सब नेगेटिव लेंगे। पर अब एक बात और, अगर मेरे को कोई पूछे size of O O dash, ठीक, ओ ओ डैश यानी ऑब्जेक्ट का साइज बताओ, मतलब ये जो इसकी लेंथ निकालो, तो अगर हम ऑब्जेक्ट की लेंथ ये कैलकुलेट करेंगे, ठीक, वाई वन मान लो, इसको वाई वन मान लो, ये जो लेंथ है वर्टिकली अपवर्ड्स, तो वाई वन को मैं लूंगा पॉजिटिव। पॉजिटिव क्यों? क्योंकि अरे कहां गया, अच्छा मिटा दिया था, क्योंकि क्या होता है वाई एक्सिस ऊपर की तरफ जाता है तो पॉजिटिव लेते हैं, तो ये जो वाई ऊपर की तरफ जा रहा है ये पॉजिटिव है, ठीक, मतलब प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है, ठीक। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है हमारी, हॉरिजॉन्टल लाइन तो होती है, इससे ऊपर जितना भी डिस्टेंस होगा वो पॉजिटिव में, इससे नीचे जितना भी डिस्टेंस होगा नेगेटिव में। और उसमें क्या होता है देखो, ये हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर जितना भी डिस्टेंस होता है क्या होता है, पॉजिटिव, और हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे जितना भी डिस्टेंस होता है क्या होता है, नेगेटिव। वही चीज इसमें अगर कोई मुझसे पूछे इसका साइज बताओ, size of I I dash Y two, इसको क्या लूंगा, नेगेटिव, ठीक है, तो इसका सा-, इसका साइन नेगेटिव होगा, ठीक, ये हो जाएगा। तो ये हो जाएगी चीजें तुम्हारी, ठीक। तो तुम्हें समझ में आ गया होगा कि किसका साइन मेरे को पॉजिटिव लेना है, किसका नेगेटिव लेना है। अगर मान लो, मान लो अगर इमेज यहां बन रही होती, इमेज यहां बन रही होती कहीं आई I dash, ठीक, तो इमेज डिस्टेंस क्या हो जाता, वी, यहां से यहां तक का, पोल से लेके इमेज तक का डिस्टेंस we. अब देखो साइज ऑफ, uh, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो थी वो नेगेटिव रहेगी क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड पे, पर इमेज डिस्टेंस जो होगी वो पॉजिटिव हो जाएगी क्योंकि पोल के राइट हैंड साइड पे, तो इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव हो जाती, ठीक। बाकी ये जो साइज है इसका, size of object Y one, इसको पॉजिटिव ही लेंगे क्योंकि ये वर्टिकली अपवर्ड्स है, ठीक। जो वर्टिकली अपवर्ड्स वाली चीज है वो मैटर नहीं करती कि लेफ्ट है या राइट पे, ठीक। अब देखो यहाँ पे कोई पॉइंट है तो इसका वाई एक्सिस, वाई कोऑर्डिनेट तो भाई पॉजिटिव ही लेंगे ना, भले वो लेफ्ट हैंड में हो या राइट हैंड में हो, भले उसका एक्स नेगेटिव हो या पॉजिटिव, उससे मतलब नहीं है, वाई तो मेरा पॉजिटिव है ना, ऊपर है ना। और वही चीज है, अगर मेरा, अ, ये वाई कोऑर्डिनेट यहाँ पे नेगेटिव में है तो वो चाहे लेफ्ट हैंड साइड पे हो चाहे राइट हैंड साइड में हो, वो हर बार नेगेटिव में ही रहेगा। तो अगर मेरी इमेज नीचे ही बन रही है तो वो चाहे राइट हैंड साइड पे हो लेफ्ट हैंड साइड में हो, तो वो उसका साइन नेगेटिव ही रहेगा, ठीक है। तो ये चीजें हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से अब साइन कन्वेंशन समझ में आ गया होगा, इसमें कोई दिक्कत कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। अब आगे देखते हैं, एक डेरिवेशन करते हैं, ठीक है। ये डेरिवेशन पहले तो इतना, अ, नहीं आती है, वैसे यूजुअली इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, पर आप पढ़ लो एक बार, एक बार पढ़ लो क्योंकि ज़रूरी है, क्योंकि इस बार से कोर्स में दी गई है, तो मतलब पिछले दो साल से थी नहीं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा, कहीं ना कहीं थोड़ा ना थोड़ा यूज आ सकता है, कोई फॉर्मूले पे कोई ना कोई न्यूमेरिकल आ सकता है छोटा मोटा, तो उस पर्पस के हिसाब से एक बार डेरिवेशन समझ लो, बहुत आसान डेरिवेशन है, आराम से समझ जाओगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। डेरिवेशन कौन सी है? Mirror formula. मिरर फॉर्मूला क्या होता है तुम्हें पता है, मिरर फॉर्मूला होता है ये one upon F equals one upon V plus one upon U, ठीक है, ये होता है मिरर फॉर्मूला, ठीक। अब तुम आगे पढ़ोगे या जिन्होंने पढ़ लिया होगा उन्होंने एक ये फॉर्मूला भी पढ़ा होगा, one upon F equals one upon V minus one upon U, ठीक है, एक ये फॉर्मूला भी पढ़ा होगा, एक ये फॉर्मूला भी है। अब बहुत बार कंफ्यूजन हो जाती है कि ये दोनों फॉर्मूले लगते हैं कि इक्वल ही हैं, प्लस माइनस का ही तो अंतर है, सेम ही होंगे, एक ही जगह से आए होंगे, नहीं, अलग अलग हैं। ये मिरर फॉर्मूला है, इसको कुछ गॉसियन रिलेशन करके कुछ कहते हैं, मुझे एग्जैक्टली नाम नहीं याद है, ठीक, बट कुछ गॉसियन रिलेशन करके कहते हैं। ये आता है लेंस मेकर फॉर्मूले में। तो हो सकता है मैंने आगे किसी लेक्चर में आ, इसका नाम मैंने मिरर फॉर्मूला बोल दिया, पर मिरर फॉर्मूला नहीं है ये, this is not mirror formula, ठीक है। हो सकता है मैंने आगे कहीं इसको मिरर फॉर्मूला की तरह मेंशन किया हो, पर मिरर फॉर्मूला नहीं है, नॉट मिरर फॉर्मूला, ठीक है। ये मिरर फॉर्मूला नहीं है, ये दूसरा फॉर्मूला है। ये आप आगे ऑप्टिक्स में, लेंसेज में आप यही फॉर्मूला यूज करोगे। इस फॉर्मूले का इतना ज्यादा यूज नहीं होगा, ये मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक। इस फॉर्मूले का सिर्फ यहाँ डेरिवेशन में यूज है और कहीं ना कहीं छोटे मोटे न्यूमेरिकल्स में यूज आ जाएगा, बाकी आगे जितनी भी ऑप्टिक्स पढ़ोगे उसमें ये फॉर्मूला ज्यादा यूज नहीं होगा, ठीक है। ये फॉर्मूला ज्यादा यूज होगा, ठीक, और ये मिरर फॉर्मूला नहीं है, ठीक है, क्लियर कर दे रहा हूँ, ठीक। हो सकता है आगे कहीं ना मैंने कहीं ना कहीं मैंने बोल दिया हो, पर उसको इग्नोर कर देना, यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक। हो सकता है एडिट में मैं वो लिख दूंगा नीचे, पर फिर भी ठीक। अब देखो मिरर फॉर्मूला इसको डिराइव करते हैं, ठीक। देखो क्या होगा, ये पूरा हमारा सरफेस है, ये एक कॉन्केव मिरर है, ठीक। कॉन्केव मिरर में ये हमारे पास ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक, ठीक है भाई, ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट से रे गई, इधर आई, देखो प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल थी, तो जब रिफ्लेक्ट होगी तो कहाँ कट करेगी, फोकस पे कट करेगी, ठीक है। तो ये कहाँ पे कट कर रही है, फोकस पे कट कर रही है, ठीक है भाई। आगे देखो, ये दूसरी रे निकली, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है तो अन, अनरिफ्लेक्टेड जाती है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से होती है तो वापस उसी डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट बैक कर जाती है, तो ठीक है। तो ये एक इमेज बनी, मतलब बात ये है, मुद्दे की बात ये है कि ये हमारी इमेज बनी, ठीक। ये ऑब्जेक्ट है, इसकी इमेज बनी ये, ठीक। अब सिंपल सिंपल डिस्टेंसेस नोट कर लो भाई। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होगा इसमें, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होगा ऑब्जेक्ट्स और पोल से लेकर तक का डिस्टेंस। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होता है, ऑब्जेक्ट से लेकर पोल तक का डिस्टेंस, विच इज यू, मी और यू, यू, ठीक, यू यू, ठीक, U U is the object distance for this object, ठीक, पोल से लेके ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस, ठीक। अब बताओ भाई इमेज डिस्टेंस क्या होगी, इमेज से लेके पोल तक का डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस, ठीक है। तो आई से लेके पी तक का डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस हो जाएगा, इसको हम लोग कहेंगे वी, ठीक है, ठीक है, ये हो गया इमेज डिस्टेंस। अब बात आती है फोकल लेंथ क्या होगी, फोकल लेंथ होगी फोकस से लेके पोल तक का डिस्टेंस एफ, ठीक है। फिर आता है रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेके पोल तक का डिस्टेंस रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक, स्वाहा हो गया, ठीक। सारी नेमिंग हो गई। अब इसके अलावा सिर्फ डेरिवेशन करनी है। अब डेरिवेशन क्या है ध्यान से समझना, कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो सकते हो, कहीं ना कहीं हो सकता है सिर पकड़ लो, पर मत पकड़ना भाई।
हाँ देखो अब हमें क्या देखना है इसमें, इसमें देखो सिंपल सी चीज देखो, कौन कौन से ट्राइंगल सिमिलर हैं। सिमिलर पढ़ा होगा नौवीं में, दसवीं में, सिमिलर ट्राइंगल्स क्या होते हैं। ट्राइंगल सिमिलर में क्या होता है, एंगल्स इक्वल होते हैं बट जो साइड होती हैं वो प्रोपोर्शनल होती हैं, ठीक है। यहाँ पे तुम्हें किसी को सिमिलर प्रूव नहीं करना है, ये एक अच्छी बात है, किसी को सिमिलर प्रूव करने की जरूरत नहीं है, तुम डायरेक्टली बता सकते हो कि ये ट्राइंगल ये ट्राइंगल सिमिलर है, ठीक, कहीं प्रूव करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं बता दे रहा हूं, ये जो ट्राइंगल है ओ ओ डैश सी और जो ट्राइंगल है दूसरा आई आई डैश सी, ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर हैं। क्यों? क्योंकि इनके एंगल सिमिलर हैं, ठीक, और जो साइड्स हैं वो प्रोपोर्शनल हैं। तुम भाई ऑब्जेक्ट का साइज बढ़ाते जाओगे, इमेज का साइज बढ़ता जाएगा, ठीक है, मतलब उसी हिसाब से प्रोपोर्शनल होंगे। तो यहाँ पे इनके साइड्स और ये चीजें प्रोपोर्शनल, तुम ऑब्जेक्ट्स आगे पीछे करोगे तो ये डिस्टेंस आगे पीछे होगा, ठीक। तो अब देखो तुम्हें पता है सिमिलर ट्राइंगल्स में क्या होते हैं, जो एंगल्स इक्वल हैं वही वाली साइड्स प्रोपोर्शनल होती हैं, इक्वल नहीं होती साइड्स, इक्वल हो भी सकती हैं बट प्रोपोर्शनल होती हैं। तो ये हो जाएगा ओ ओ डैश, तो इस ट्राइंगल में, in triangle O O dash C and I I dash C, ये साइड और ये साइड प्रोपोर्शनल है, यानी ओ ओ डैश इस अपॉन आई आई डैश, ये आ, किसके प्रोपोर्शनल हो जाएंगी, बाकी साइड्स के, ये जो दूसरी साइड्स हैं, मतलब तीनों साइड्स आपस में आपस में प्रोपोर्शनल होती हैं, ठीक। एक रिकैप दे देता हूँ, मान लो जैसे दो ट्राइंगल है, ये दोनों सिमिलर हैं, इनकी साइड्स है ए, ए वन, ए टू, इसकी साइड है बी वन और इसकी साइड है बी टू, इसकी साइड है सी वन, इसकी साइड है सी टू। तो दो, अगर ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर हैं तो ये जो रेशियो होता है A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two, ये सिमिलर ट्राइंगल्स में होता है, ठीक। अगर तुम्हें ये नहीं याद था तो चुल्लू भर पानी लो, मुंह पे मारो, फिर पढ़ने बैठो, ठीक है। तो ये दोनों साइड्स प्रोपोर्शनल, इन दोनों का रेशियो किसके प्रोपोर्शनल होगा, कोई भी साइड ले लो, ये साइड भी ले सकते हो, ये साइड भी ले सकते हो, मैं ये लूंगा क्योंकि डेरिवेशन में अपने को इसी की जरूरत है, ठीक। ओसी और आईसी, ठीक, तो ये हो जाएगा O O dash upon I I dash equals O C upon I C, ठीक। इसको ले लो इक्वेशन वन, ठीक है। अब यही चीज इस ट्राइंगल में, इधर देखो, इधर ट्राइंगल्स कौन से बन रहे हैं, हाँ नहीं, इधर ट्राइंगल एक बन रहा है, देखो आई I dash F, एक ये छोटा सा ट्राइंगल बन रहा है, दूसरा ट्राइंगल बन रहा है कि यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉप करी गई है ए से एन तक, तो दूसरा ट्राइंगल बन रहा है ए एन एफ, ठीक है। तो दो ट्राइंगल तुम्हारे बन रहे हैं। अब ये दोनों ट्राइंगल में सिमिलैरिटी तुम प्रूव करोगे, वही चीज सेम कॉन्सेप्ट लग रहा। ये जो परपेंडिकुलर है ये परपेंडिकुलर है, तो आई I dash और ये साइड, ये दोनों एक दूसरे के रेशियो होगा इनका, और सिमिलरली ये जो साइड्स होंगी इनका रेशियो होगा, ठीक है। तो in triangle, hmm, in triangle I I dash F and A N F, ठीक, तो इसमें क्या होगा, A N upon I I dash, A N upon I I dash equal to N F upon I F, ठीक है। ये दो साइड का रेशियो इक्वल टू ये दो साइड का रेशियो, ठीक है। तो N F upon I F, ठीक। अब यहाँ पे एक चीज और, आ, हाँ, अब यहाँ पे गौर करो, ये जो डिस्टेंस है ओ ओ डैश, ये डिस्टेंस और ए एन ये डिस्टेंस दोनों क्या है, इक्वल है, क्योंकि भाई ये पूरे ये, ये डिस्टेंस भी यहीं पे बना है, ये डिस्टेंस भी यहीं बना है, ये पूरी लाइन पैरेलल है, तो कहीं पे इसका एंगल चेंज नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो ये दोनों डिस्टेंस इक्वल है, तो O O dash equals A N, ठीक, ये तुम्हें पता है। तो ए एन की जगह पे यहाँ लिख दो ओ ओ डैश, ठीक है, सिंपल सा एक सब्सटीट्यूशन कर दो, ए एन की जगह पे ओ ओ डैश कर दो, तो यहाँ पे रिलेशन आ जाएगा O O dash upon I I dash equals N F upon I F, ठीक। इसको ले लो इक्वेशन 2। अब गौर से देखो इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को। ये इक्वेशन 1 का रिलेशन है O O dash upon I I dash equals O C upon I C, ठीक, और यहाँ पे ये रिलेशन है O O dash upon I I dash equals to N F upon I F, ठीक। तो अब जाहिर सी बात है राइट हैंड साइड हम लोग इक्वल कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी इक्वल कर सकते हैं। तो फ्रॉम 1 एंड 2, फ्रॉम 1 एंड 2 आ जाएगा तुम्हारे पास relation O C upon I C equals N F upon I F, ठीक है, ठीक है भाई, ये आ गया, इतना काम हो गया, ठीक, यहाँ तक मेरे ख्याल समझ में आया होगा। ये तुम्हारा डेरिवेशन आधी कंप्लीट हुई, ठीक। आगे देखो, अपने पास रिलेशन आया था O C upon I C equals N F upon I F, ठीक, मेरे ख्याल से यही है, अ, हाँ ठीक। अब देखो वही एक, अ, लॉजिक, वही एक एजम्पशन कि since the aperture is very small, ये जो डिस्टेंस होगी तुम्हारी एन एफ, ये जो एन एफ डिस्टेंस होगी ये पी एफ के अप्रोक्सीमेटली इक्वल होंगी। अब जाहिर सी बात है, अब अगर ये जो मिरर है बहुत स्मॉल है, बहुत छोटू सा मिरर है, ठीक, तो ये जो पॉइंट्स होंगे एन और पी, इनके बीच ज़्यादा डिफरेंस थोड़ी होगा, बहुत क्लोज होंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो डिस्टेंस है तुम्हारा N F, it is approximately equal to P F, ठीक है। तो एन एफ को मैं पी एफ से सब्स्टिट्यूट कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एन एफ को पी एफ से सब्स्टिट्यूट कर देंगे, तो यहाँ पे एन एफ की जगह पे पी एफ लिख दो, तो ये हो जाएगा O C upon I C equals P F upon I F, ठीक। अब यहां से देखो सारा काम तुम्हारा क्या होगा, तुम्हें लिखना पड़ेगा ओ सी क्या है, ओ सी, ओ सी को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ओ सी को we can write it as, O C को क्या है, पी ओ माइनस पी सी, ठीक है। इ-, इस पूरे डिस्टेंस से इतना माइनस कर दो तो ओ सी के बराबर आएगा, ठीक। तो ओ सी क्या हो जाएगा, पी ओ माइनस पी सी, ठीक है। अब ऐसे नेमिंग वाइज कर दो फिर तुम्हें अपने आप समझ में आ जाएगा पी ओ क्या है, पी सी क्या है, ठीक। तो ओ सी क्या हो जाएगा, पी ओ माइनस पी सी, ठीक। अब उसके बाद अपने को क्या चाहिए, आई सी चाहिए, ठीक। तो आई सी देखो क्या है, आई सी ये डिस्टेंस है। आई सी कैसे निकालोगे, पी सी माइनस पी आई, ठीक। आई सी क्या हो जाएगा, पी सी इतना डिस्टेंस माइनस इतना डिस्टेंस, ठीक। तो पी आई सी हो जाएगा। तो इसकी नेमिंग हो जाएगी, आई सी की जगह पे लिख दोगे पी सी माइनस पी आई, ठीक, पी सी माइनस पी आई, ठीक। तो आई सी के बराबर। अब देखो अगला चीज क्या आएगी, पी एफ, पी एफ क्या है, पी एफ, पी एफ, पी एफ को एज इट इज रहने दो, पी एफ में कोई चेंज नहीं आएगा, पी एफ ऐसे ही एज इट इज रहने दो, ठीक है। तो पी एफ एज इट इज रहने दिया। आई एफ, आई एफ देखो क्या है, आई एफ देखो फिर से ये छोटा सा डिस्टेंस, ठीक। ये क्या होगा, पी आई माइनस पी एफ, ठीक। ये पी आई में से पी एफ हटा दो तो कितना बचेगा, आई एफ बचेगा, तो ये हो जाएगा पी आई माइनस पी एफ, ठीक। ठीक है भाई, हाँ इतनी कहानी हो गई। आगे देखो अब ये सब है क्या, ये तो नेमिंग मैंने लिख दी पूरी दुनिया भर की कहानी है क्या। अब अगर तुम फिगर को गौर से देखोगे तो ये सारे जितने भी मैंने पी ओ पी आई ये सब लिखे हैं, ये सब तुमने पहले ही नेमिंग कर रखी है इनकी।
पी ओ क्या हो जाएगा? पी ओ को अगर गौर से देखो तो पी ओ क्या है? पी ओ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, यू के बराबर है, ठीक। अब देखो पी आई, देखो पी आई क्या है? पी आई तुम्हारा इमेज डिस्टेंस है, इमेज से लेके पोल तक का डिस्टेंस, ठीक। तो पी आई क्या है? वी के बराबर है, ठीक। पी सी देखो, पी सी किसके बराबर है? रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर, पोल से लेके सेंटर ऑफ कर्वेचर तक का डिस्टेंस। तो पी सी किसके बराबर है? रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर है, ठीक। और कौन सा टर्म आया था? P F. P F, P F देखो तो पी एफ किसके बराबर है? फोकल लेंथ के बराबर है, ठीक। पी एफ किसके बराबर है? फोकल लेंथ के बराबर है, ठीक। तो देखो अब ये सारे टर्म्स जितने भी हमारे आ रहे हैं उसकी हमें वैल्यू पता है। पी ओ पता है, पी सी पता है, पी आई पता है, पी एफ पता है। तो पी ओ की जगह पे लिख दो, पी ओ हो जाएगा अपना कितना था, पी ओ यू है, पी आई वी है, ठीक है, यहाँ लिख दे रहा हूँ साइड में। P O equals to U, P I equals to V, P F equals to F और पी सी इक्वल्स आर, ठीक। तो ये सारे, अ, जितने भी तुम्हारे ओ वी और ये सब टर्म्स हैं यहाँ पे रिप्लेस कर दो। अब एक बात आएगी, यहाँ पे तुम्हें एज इट इज रिप्लेस नहीं कर सकते सारे, मतलब पी ओ की जगह तुम यू नहीं लिख सकते, पी सी की जगह तुम आर नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि तुम्हें सही साइन कन्वेंशन लेना पड़ेगा। यहाँ पे साइन कन्वेंशन काम आएगा और यहाँ पे साइन कन्वेंशन अगर देखो तो सारी चीजें हमारी लेफ्ट हैंड साइड पे हैं, ठीक। सारे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंसेस हैं, वर्टिकल डिस्टेंसेस का हमारे पास कोई यहाँ पे रोल नहीं है, कोई जरूरत भी नहीं है वर्टिकल डिस्टेंसेस की। सारे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंसेस हैं और सारे लेफ्ट हैंड साइड पे हैं पोल के। तो यहाँ पे ओरिजिन पोल को मानोगे, ठीक। अगर पोल को मैं ओरिजिन मानूं तो जितने भी डिस्टेंसेस हैं सब लेफ्ट हैंड साइड पे हैं, तो जितने भी डिस्टेंसेस होंगे सबका साइन कैसा लोगे, नेगेटिव लोगे, ठीक। तो यहाँ पे इसका साइन नेगेटिव, इसका साइन नेगेटिव, इसका साइन नेगेटिव और इसका साइन नेगेटिव। अब इसी नेगेटिव साइन के साथ इसी में सब्स्टिट्यूट कर दो, ये हो जाएगा माइनस यू माइनस और ये minus minus plus R upon P C हो जाएगा minus R, P I minus minus plus V equals P F की जगह पे minus F upon P I क्या हो जाएगा, माइनस वी और माइनस माइनस प्लस एफ, ठीक। तो ये रिलेशन आएगा। अब इसमें लेफ्ट हैंड साइड ट्रांसपोर्ट कर, ट्रांसपोज करो, राइट हैंड साइड ट्रांसपोज करो, थोड़ा सा सॉल्व करो, तो सॉल्व करोगे तो रिलेशन आ जाएगा कुछ ऐसा, U F equals V F plus, सॉरी सॉरी ये रिलेशन आएगा U V equals U F plus V F, ये रिलेशन आ जाएगा। इसको सॉल्व करोगे, लेफ्ट हैंड राइट पे, अ, इक्वेट करोगे, जो भी चीज़ कैंसिल हो रही होगी उसको कैंसिल करोगे तो ये रिलेशन आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे इतना कुछ ट्रांसपोज करके सॉल्व करके दिखाने का मतलब नहीं है भाई, बारहवीं क्लास के बच्चों इतना तो कर ही लोगे, ठीक। अब यहाँ पे क्या स्टेप आता है, divide both sides by U V F, ठीक। इस टर्म से दोनों साइड डिवाइड कर दो, ठीक। तो लेफ्ट हैंड साइड में डिवाइड करोगे तो ये यहाँ पे बचेगा वन अपॉन एफ, क्योंकि you we cancel हो जाएगा इससे, ठीक। राइट हैंड साइड में डिवाइड करोगे तो पहले टर्म में अगर you, U V F divide करोगे तो यू और एफ कैंसिल हो जाएगा, बचेगा वी, वन अपॉन वी। दूसरे टर्म में अगर तुम डिवाइड करोगे यू वी एफ तो वी और एफ कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यू, तो वन अपॉन यू। ये हमारा मिरर फॉर्मूला यहाँ पे प्रूव हो गया, ठीक है। अगर ऐसे समझ नहीं आया तो एक बार इसको नीचे, सबके नीचे यू वी एफ और यू वी एफ ऐसे लिख के देखना रफ में, ठीक। फिर देखना कौन कौन सा टर्म कैंसिल हो रहा, फिर ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूरा मिरर फॉर्मूला आ गया, ठीक। और ये तुमने कॉन्केव मिरर का यूज करके किया है, ठीक है। कॉन्वेक्स मिरर में भी है, ठीक, कॉन्वेक्स मिरर में भी सेम चीज है, ठीक। तो कॉन्वेक्स मिरर में भी एक बार बुक से देख लेना, सेम डेरिवेशन है, सेम चीज है, फिगर थोड़ा सा अलग है, बाकी और कुछ भी अलग नहीं, फॉर्मूला सेम आएगा, डेरिवेशन भी सेम तरीके से ही होगी, कुछ अलग नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीजें हो गई। अब देखो सिंपल सा टॉपिक आता है लीनियर मैग्निफिकेशन। लीनियर मैग्निफिकेशन क्या है? एक रेशियो है। किसका किसका रेशियो है? Linear magnification is the ratio of the size of image, ठीक, size of image formed by the image to the size of object. तो लीनियर मैग्निफिकेशन क्या होता है? स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। तो ये होता है ratio of size of image to the size of object, ठीक है। तो ये होता है, सिंपल सा फॉर्मूला है, ठीक, रेशियो है और इतना ज्यादा यूज में नहीं आएगा। देखो मैग्निफिकेशन दो टाइप की होती है, मैग्निफिकेशन दो टाइप की होती है, एक होती है लीनियर मैग्निफिकेशन, एक होती है एंगुलर मैग्निफिकेशन, ठीक। एंगुलर मैग्निफिकेशन को हम लोग मैग्नीफाइंग पावर भी बोलते हैं, ठीक। तो ये जो एंगुलर मैग्निफिकेशन है इसे आप लोग बाद में पढ़ेंगे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स वाले चैप्टर में, ठीक। तो ये बाद में आप पढ़ोगे। ये यहाँ पे लीनियर मैग्निफिकेशन है। लीनियर मैग्निफिकेशन सिंपल होता है कि size of image upon size of object. वहां पे एंगुलर मैग्निफिकेशन में एंगल होता है, एक विजुअल एंगल एक टर्म आता है, फिर उसमें होता है, ठीक है, वो अलग चीज हो गई। तो ये अभी नहीं पढ़ रहे हैं, ये पढ़ रहे हैं। लीनियर मैग्निफिकेशन को एम से डिनोट करते हैं और इसका एक और फॉर्मूला होता है minus V upon U. Minus V क्या है?
Distance, image distance, u क्या है? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो ये बात आती है कि साइज ऑफ इमेज, मतलब the ratio of size of image to the size of object is equal to the ratio of size of, uh, is equal to the ratio of image distance to object distance. क्या मतलब हुआ? जो साइज ऑफ इमेज और साइज ऑफ ऑब्जेक्ट का जो रेशियो है ये इक्वल होगा किसके रेशियो का? इमेज डिस्टेंस और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के रेशियो के इक्वल हो जाएगा। तो ये एक फॉर्मूला आता है, ये फॉर्मूला आपको आगे काम आएगा, ठीक है। तो इसमें और कुछ ज्यादा चीजें नहीं है। आगे चीजें क्या है? अब देखो रिफ्लेक्-, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट में क्या है? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट सिंपल सी चीज है, the bending of light ray from its path in passing from one medium to another is called refraction of light. Refraction of light simple चीज है, जैसे मैंने शुरू में बताया था कि आधी लाइट तो रिफ्लेक्ट बैक कर जाती है, बाकी कुछ लाइट रिफ्रैक्ट करती है। तो रिफ्रैक्ट मतलब क्या होता है कि जो लाइट रे है वो बेंड कर जा रही है जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रैवल कर रही, ठीक है। When the light ray passes from one medium to another medium, it bends, ठीक है, it changes its path, ठीक है। तो अगर मान लो ये मीडियम वन है, ये मीडियम टू है, ये लाइट रे इंसिडेंट है, ठीक, ये इंसिडेंट रे है, ये नॉर्मल है। और अब बात आती है रेयरर और डेंसर मीडियम की। रेयरर और डेंसर मीडियम मालूम होगा, ठीक, रेयरर और डेंसर मीडियम, ठीक है। रेयरर मीडियम में लाइट की स्पीड ज़्यादा होती है, डेंसर मीडियम में लाइट की स्पीड कंपैरेटिवली कम होती है, ठीक। तो यहाँ पे अगर रेयरर से डेंसर मीडियम में जाती है तो लाइट जो होती है, लाइट रे जो होती है, नॉर्मल की तरफ बेंड होती है, इट बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल, ठीक है। अगर रेयरर से डेंसर जा रही है, ठीक है, ठीक, रेयरर से डेंसर जा रही है तो नॉर्मल की तरफ बेंड होगी, और अगर उल्टा आ रही है, डेंसर से रेयरर, रेयरर आ रही तो नॉर्मल से अवे बेंड होगी, ठीक। तो हाँ ठीक है, ये होता है angle of incidence, incident ray और नॉर्मल के बीच का। ये होता है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन नहीं refraction, the angle between refracted ray and normal, ठीक। तो ये चीजें हो गई, ठीक। अब यहाँ पे एक टर्म आता है, अब ये कुछ चीजें लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक। लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होता है? दो लॉ हैं सिंपल। पहला लॉ तो तुम्हें मालूम है, incident ray, refracted ray, normal all lie in the same plane, ये तो सेम है तुम्हारा पहले वाले से। दूसरा लॉ क्या होता है? The ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is constant. क्या बात हुई? Sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction, ये क्या होता है? कांस्टेंट होता है। ये दूसरा लॉ है और इसी लॉ को हम लोग स्नेल्स लॉ भी कहते हैं।
ठीक है, स्नेल्स लॉ भी कहा जाता है। ठीक, तो देखो एक चीज है कि ये चीज तुम्हें आगे प्रूव करने को आएगी जब तुम पढ़ोगे वेव ऑप्टिक्स। वेव ऑप्टिक्स में एक पूरी डेरिवेशन है कि डिराइव द स्नेल्स लॉ या derive the law of refraction using wave theory. तो वेव थ्योरी का यूज करते हुए तुम्हें ये लॉ प्रूव करना होगा। ठीक है, वेव ऑप्टिक्स में ये चीजें आएँगी तो वहाँ पे देख लेना। ठीक, तो यहाँ पे ये जानना जरूरी है कि sine I upon sine R equals constant, और ये जो कांस्टेंट होता है ये किसके बराबर होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक, तो ये जो कांस्टेंट होता है ये किसके बराबर होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात आई है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखते हैं। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी दो तरह के होते हैं, एक होता है एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, एक होता है रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। देखा तुमने दोनों है, पर नाम से बहुत लोग को नहीं पता होगा। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम लोग एन से डिनोट करते हैं, देखा होगा, या फिर हम लोग म्यू से भी डिनोट करते हैं बहुत जगह। ठीक, और इसका एक और नेमिंग देखी होगी कि ये ऐसे डिनोट किया जाता है वन टू, ठीक, या फिर म्यू वन टू। ठीक, इसका मतलब क्या होता है, या कभी-कभी सिर्फ एन वन और सिर्फ एन टू लिखा होता है, इसका मतलब क्या होता है। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में सिंपल सी चीज है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, एक रेशियो है, पहली बात, ठीक, और कुछ नहीं, रेशियो है, इसकी कोई यूनिट नहीं होती। ठीक, रेशियो किसका किसका है, in sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction, इसका रेशियो है। बाकी एक और चीज का रेशियो है, वो बताऊँगा अभी आगे। तो ये रेशियो है, सिंपल चीज। अब दो तरह के होते हैं, एब्सोल्यूट और रिलेटिव। मतलब क्या होता है, अगर कोई रिफ्रैक्शन हो रहा है जिसमें फर्स्ट मीडियम तुम्हारा वैक्यूम है, ठीक, और दूसरा मीडियम कोई भी मीडियम है, ठीक, कोई भी हो सकता है, एयर हो सकता है, वाटर हो सकता है, ठीक, लिक्विड हो सकता है, मतलब कोई भी और मीडियम हो सकता है, एक्स वाई जी। अगर रिफ्रैक्शन हो रहा है इसके और इसके बीच, ठीक, फर्स्ट मीडियम वैक्यूम है और सेकंड मीडियम, अ, जो भी दूसरा कोई भी है, तो यहाँ पे कौन सा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स काम आता है, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्योंकि एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा में, उसमें हमेशा फर्स्ट मीडियम तुम्हारा वैक्यूम रहेगा और वैक्यूम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है, ठीक, इसका वन होता है वैक्यूम का। एयर का नियरली इक्वल टू वन होता है, ठीक है, तो हम लोग वन ही लेते हैं अप्रोक्सीमेशन में, ठीक, वैक्यूम का एग्जैक्टली वन, ठीक। तो यहाँ पे जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेते हैं वो हम लोग जैसे अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग सेकंड मीडियम का लें तो वो एन टू लेंगे बस। तो जैसे कोई भी तुम्हारा एयर है तो refractive index N A, glass है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन जी, लिक्विड है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन एल। अगर ऐसे लिखा है, साइड में कुछ नहीं लिखा, तो हम लोग फर्स्ट मीडियम वैक्यूम लिए हैं और ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहलाता है, ठीक। फिर आता है रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। मान लो फर्स्ट मीडियम वैक्यूम नहीं है, एयर है या ग्लास है या कोई और है, ठीक, तो यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिया जाता है second medium with respect to first medium. यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेते हैं सेकंड मीडियम का with respect to first medium. अब यहाँ पे ये बात गौर करने वाली है कि जो लाइट रे है फर्स्ट मीडियम से सेकंड मीडियम में ट्रेवल कर रही, तो इसलिए इसको इस ऑर्डर में लिखेंगे। अगर उल्टा हो रहा होता, सेकंड से फर्स्ट मीडियम में ट्रेवल कर रही होती, तो हम लोग इसको एन टू वन लिखते, ठीक। और इन दोनों में क्या रिलेशन होता है वो भी बताऊंगा। ये हो जाएगा तुम्हारा कितना, इसको लिखते हैं हम लोग N two upon N one, ठीक। ये हो गई रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और ये हो गए एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक। तो N two refractive index of second medium to the first medium is the ratio between absolute refractive indices of second medium and first medium. क्या मतलब हुआ कि भाई तुम्हें सेकंड मीडियम और फर्स्ट मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है वैक्यूम के रिस्पेक्ट में, ठीक। तुम्हें अगर उनका अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है वैक्यूम के रिस्पेक्ट में, ठीक, तो तुम उनका रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल सकते हो कि refractive index of second medium with respect to first medium, ठीक। हालांकि जब न्यूमेरिकल्स या जब क्वेश्चंस करोगे तो ये चीजें समझ में आ जाएंगी, इतनी कोई डिफिकल्टी नहीं होती, ठीक। और ये बात समझ लेना, जब अगर रेयरर टू डेंसर जा रही तो हम लोग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन लेते हैं, ठीक। एन लिखा हो तो मतलब फर्स्ट मीडियम एयर है, ठीक। सिंपल एन लिखा हो तो फर्स्ट मीडियम हम लोग एयर ले रहे हैं, और ये जनरल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो इसको रेयरर टू डेंसर जा रहे हैं तो एन लेंगे, और अगर डेंसर टू रेयरर जा रहे हैं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग वन अपॉन एन लेते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ये आगे काम आएगी, ठीक। हालांकि आगे भी मैंने ये चीज़ें बताई हुई हैं, पर यहाँ पे समझ लो। फिर आता है क्रिटिकल एंगल। क्रिटिकल एंगल तुम्हें पता है, when the light ray is passing from denser to rarer medium, then the angle of incidence for which the refraction, angle of refraction becomes 90 degree is called critical angle. Critical angle का क्या मतलब है, नौवीं दसवीं में पढ़ा होगा कि जब लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रही हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है और बहुत लोग यही मिस कर जाते हैं। जब लाइट रे डेंसर से रेयरर में जा रही हो, यानी पहला मीडियम तुम्हारा डेंसर है, ठीक, जब लाइट रे डेंसर से रेयरर में जा रही हो तो वो एंगल ऑफ इंसिडेंस, तो वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जिसके लिए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री बन जाए, मतलब वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जिसके लिए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन मेरा 90 डिग्री बन जाए, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री बन जाएगा तो मतलब क्या है, नॉर्मल, और ये रिफ्रैक्ट, रिफ्रैक्टेड रे ऐसे चली गई, ठीक, तो मेरा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री बन गया। तो ये जो एंगल का है, कहलाएगा, ये कहलाएगा क्रिटिकल एंगल। आई सी से भी डिनोट करते हैं और सी से भी डिनोट करते हैं, दोनों कोई, दोनों में से कोई भी नोटेशन ले सकते हो, ठीक है।
तो ये जो तुम्हारा एंगल होता है, the angle of incidence for which the angle of refraction becomes 90 degree is known as critical angle. और दूसरी बात क्या है कि the light should be travelling from denser medium to rarer medium, ठीक है। तो मतलब जो इंसिडेंट रे होनी चाहिए वो डेंसर मीडियम में होनी चाहिए, रेयरर मीडियम में नहीं, ठीक। और इसको ऐसे भी बहुत जगह बोला गया कि the refracted ray passes through the surface, मतलब सरफेस के अलोंग ही चल जाता है। अब भाई जाहिर सी बात है ये रिफ्रैक्टिंग सरफेस है और रिफ्रैक्टेड रे हमारा सरफेस के अलोंग ग्रेस कर जा रहा, ठीक। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो। फिर दूसरी चीज आती है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये इसी का एक एडवांस केस हो जाएगा। एडवांस केस कैसे, मतलब in a denser medium if the angle of incidence is greater than critical angle then the light ray is totally reflected back to the denser medium. क्या मतलब हुआ, इसी में देख लो, अगर क्रिटिकल एंगल से angle of incidence critical angle से थोड़ा और ज्यादा हो जाए तो अब रिफ्रैक्टेड रे क्या हो जाएगी, अंदर रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, ठीक है। तो ये होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। क्या मतलब हुआ कि अगर कोई डेंसर मीडियम है और कोई रेयरर, ये और लाइट रे डेंसर से रेयरर जा रही है, इसमें भी वही लाइट रे डेंसर से रेयरर जानी चाहिए, और ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है ये क्रिटिकल एंगल से ज्यादा हो जाए, ठीक, ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है ये क्रिटिकल एंगल से ज्यादा हो जाए तो लाइट रे क्या करेगी, रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी सेम मीडियम में और एक रिफ्लेक्शन परफॉर्म हो जाएगा जिसे हम लोग कहते हैं total internal reflection. Total internal reflection क्यों कहते हैं, क्योंकि इस मीडियम में मेरी कोई लाइट नहीं गई, मेरी सारी लाइट इसी मीडियम में ट्रैवल बैक कर गई, ठीक है। मतलब डेंसर मीडियम में चल रही थी और डेंसर मीडियम में ही ट्रैवल बैक कर गई, रेयरर मीडियम में गई ही नहीं, तो इसलिए सारी लाइट का रिफ्लेक्शन हो गया, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, अपने अंदर ही रिफ्लेक्शन कर लिया, ठीक, सिंपल सी लैंग्वेज में यही चीज़ है, ठीक। दूसरी चीज़ क्या होनी चाहिए, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जानी चाहिए, उल्टा होगा तो ये सब चीज़ें नहीं आती, ठीक है। हाँ जी, तो यहीं तक था अपना। ये सारे बेसिक्स मेरे ख्याल से तुम्हें समझ में आए होंगे। थोड़ी सी तुम्हारी लेंदी क्लास थी, पर लेंदी की जगह पे तुम ये देखो कि भाई तुम्हारा एक घंटे में तुम्हारे दो चैप्टर और दो चैप्टर की जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो कवर हो रही हैं, ठीक है। तो वो वर्थ इट है। जहाँ तुम एक एक चैप्टर पढ़ के दो दो ढाई ढाई तीन तीन घंटा तुम देते, वहीं एक घंटे में तुम्हारा पूरा समअप हो गया है। मेरे ख्याल से इसके बाद, इस पूरी वीडियो के बाद तुम्हें बुक की, अ, बुक से ज़्यादा रेफर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इन दोनों चैप्टर्स के लिए स्पेसिफिकली, ठीक है। बाकी फिर अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए good night, bye bye, tata, see you, मिलते हैं। कहाँ है माउस? अच्छा यहाँ है।